सर कॉर्पोरेट का एग्जाम कल है रेगुलर वालों का, उसके अकॉर्डिंग बता देता हूं क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए। कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट के पेपर में क्या पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए, मैं यूनिट वाइज बता देता हूं, ध्यान रखिएगा। यूनिट वन है, यूनिट टू है, यूनिट थ्री है, यूनिट फोर और लास्ट यूनिट फाइव। चलिए क्या क्या पढ़ना चाहिए आपको। यूनिट वन में से आपको ध्यान देना चाहिए रिडम्पशन, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, एक तो इस पे फोकस करना चाहिए। एक दूसरा आपको करना चाहिए बायबैक, तीसरा आपको करना चाहिए बोनस। इस पे फोकस करिए, इसमें से क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है, मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं। अदर एस्पेक्ट में इसके बच क्या जाते हैं सर, इसॉप बच जाता है, और क्या बचता है सर, शेयर कैपिटल बच जाता है। अदर एस्पेक्ट हमारे ये बच गए। तो आपको ध्यान रखना है जिन बच्चों का देखो इस वाले प्रोस्पेक्टिव जो दूसरा वाला पार्ट यहाँ पे दिख रहा है ना, इस वाले पार्ट में से आने की संभावना इसॉप का तो होता है, लेकिन शेयर कैपिटल काफी टाइम से नहीं पूछा जा रहा, तो आप प्रैक्टिस एक क्वेश्चन करिए, ज्यादा मत करिए, सिर्फ एक, और वो हो जाएगा। इस वाले पार्ट में इनके क्वेश्चंस जरूर करके जाइए। और आप, मैं सच बताऊं ना, तो एक क्वेश्चन रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर का आपका पंद्रह नंबर का आ सकता है, जिसके अंदर जैसे कि लास्ट क्लास में किया था ना, सब कुछ दे देगा, बाय बैक, इसॉप वगैरह, उस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। यूनिट टू फाइनल अकाउंट है, इसके अंदर आप पूरी बैलेंस शीट बनाने में अपना टाइम ज्यादा इन्वेस्ट ना करें, इसमें सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस निकालने पे फोकस करें, सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस निकालने। दस नंबर का सवाल आएगा, पूरी बैलेंस शीट वाला बनाने वाला ना आपका पंद्रह नंबर का सवाल बन जाता है, लेकिन ये दस नंबर का है तो स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस पे फोकस करें। यूनिट नंबर थ्री सीएफएस, सर ये पूरा करना पड़ेगा, इसका कोई तोड़ नहीं है, इसको फुल करना पड़ेगा आपको। और मेरे मानना है कि इसके अंदर ना आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी आने के चांसेस ज्यादा है, अब करना तो पूरा ही है, ठीक है ना। यूनिट नंबर फोर, सर इसमें डिबेंचर भी रह गया, डिबेंचर वाला, डिबेंचर में आपका इशू वाला नहीं, कन्वर्जन वगैरह जो करवाया था, एक्स इंटरेस्ट कम इंटरेस्ट, वो छोटे छोटे टॉपिक। तो आप कोशिश करिएगा कि बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन ना करके छोटे छोटे क्वेश्चन करिए, क्योंकि पार्ट वाइज क्वेश्चन आ रहे हैं।
Unit number four sir amalgamation और रिकंस्ट्रक्शन, मैं बोलूँगा दोनों करके जाइए, दोनों में से सवाल आता है। एमेलगमेशन करिएगा, एक क्वेश्चन पूरे बुक्स ऑफ बायर का, सेलर का सारा कुछ कर लें आप। याद रखिए एमेलगमेशन से जो क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा टाइम पे, जैसे अभी पूछा गया पीसी का पूछा जाता है और रिकंस्ट्रक्शन में से फुल पूछा जाता है कई बार, तो ये ट्रेंड रहता है। तो पीसी बड़े अच्छे से करके जाइएगा एमेलगमेशन के। सर इसके अंदर होल्डिंग, होल्डिंग में आप दो चीजें निकालना बड़े आराम से जरूर सीखिएगा, एक एमआई माइनॉरिटी इंटरेस्ट, एक आपका cost of capital, cost of capital, ये दोनों अलग से पूछ लिया जाता है कई बार, बाकी बैलेंस शीट वाले भी करने हैं। तो ये टॉपिक्स को कवर करके जाइए कल वाले पेपर में, इसमें से क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं। अदर पार्ट बाकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, अदर पार्ट बाकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। कॉस्ट का पेपर है, डिस्प्ले नहीं हो रहा, ओके मैं दोबारा भेज दूँगा कॉस्ट का पेपर दोबारा, शायद कोई एरर रह गया होगा, आपके कंटेंट में ही अपलोड कर दूँगा, टेलीग्राम पे डाल दूँगा, जो हमारा चैनल है वहाँ मिल जाएगा आपको, या फिर चैट में मैं डालूँगा दोबारा, ठीक है।